निवर भूड़ा हो गया वो बाफ शरीर सूख गया बुढ़ाबा क्या है जंग लगा लोहा लोहे पर जंग लगता है जब पानी की मार पड़ती है जिन्दगी को जंग लगता है जब अपनी उलाद का दुसकार मिला करता है जब अपनी उलाद से उपेक्षाएं मिला करती है एक बात अंतर इतना है कि लोहे को जंग बाहर से लगता है और जिंदगी को जंग भीतर से लगा करता है बाहर की जंग को मिटाने के लिए कोई रेकमार्क मिल जाता है बजार में मगर भीतर की जंग मिटाने का कोई भी उपाय हमारे पास नहीं दुआ करता है उस बुढ़े ने बच्चों को पढ़ाया लिखाया उसकी पत्नी की मौत हो गई अकेला बुढ़ापा दो बेटे एक डॉक्टर एक इंजीनिया पढ़ा लिखा के बढ़ा किया बढ़ा अक्षर होता है मुझे एक बाप अपने चार बेटों को पढ़ा लिखा के योग बना देता है अपने चार बच्चों को खिला देता है एक बाप लेकिन जार बच्चे मिलकर की बुढ़ापे में एक बाप को रोटिया नहीं दे सकते हैं जब छोटे थे तो इस बाप ने तुमें खिलाया था फिलाया था आज बुढ़ापा है जार बच्चे रोटिया नहीं दे सकते उसको अरे तुम से अच्छा तो बंदर होता है जो नाच नाच कर मदारी का पेट भर दिया करता है क्या जिन्दगी है हमारी क्या जीवन है हमारा अपने ही घर में पराइब पन का बोद ऐसे रहते हैं जैसे पड़ोसी के घर में रह रहे हों कल तक जहां हुकूमत चलती थी आज दो रोती का भी इंतजार करना परता है मानिवर माबाप अपने बच्चों की जुवान नहीं दे सकते किसी को क्या हालाद बना दिये हैं कि बुढ़ापे में माबाप बच्चों के सामने चुपचाप हाथ बाने खड़े रहते हैं उनके पास कुछ है उस बुढ़े बाप को बहुए पसंद नहीं करते हैं भूटी आख नहीं सुहाता बुढ़ा उनको बड़ी परेसान हो गई बहुए बुढ़े बाप ने देखा यार इन बच्चों को मैंने पाला पोशा बड़ा किया आप बिचार तो करो एक बाल माबाप की पस्याएं मैं संत हूँ मैं दिगंबर संत हूँ लेकिन आज मैं आपके सामने कह रहा हूँ कि 23 साल हो गए मुझे सन्यास में रहते रहते लेकिन मै बिस्वास के साथ कहता हूँ 23 साल में जितनी तफस्या मैंने नहीं की होगी उस से ज्यादा तफस्या मेरी माने मुझे पालने में की होगी कि या पाते हो तुम अपनी जिंदगी में मावाब के ऐसान बड़ा आश्र होता है जिस माने नो महिने तुम्हें कोक में रखा बुढ़ापे में उसको कमरे में नहीं रख सकते हैं अ जिस माने आचल का दूद पिलाया उस मा को मटके का पानी नहीं पिला सकते हैं जिस माने बिचार करिये आज जो तुम बोल रहे हो अरे बेकार है वो अलाद जो अपने बाप को चुप कहते हैं उद्यान पर के कैसी अलाद है माबाप कुछ बोलते हैं तो बच्चा कहता है आप चुप रही है अरे जीप गल के गिर जाना चाहिए आपकी माबाप को कहते हो चुप रही है जिसने बोलना सिखाया जब तुम पैदा हुए थे तुमे तो बोलना भी नहीं आता था बताईए सबसे पहले बोलना किसने सिखाया था इस माबाप ने और इसी दिन के लिए सिखाया था कि जब तु बोलना सीख जाए तो हमें कहना कि तुम चुप रहा हो मानिवर माबाप के ऐसानों से मुक्त नहीं हो सकते कभी जब तुमें चलते नहीं बनता था ना किसने चलना सिखाया था बताईए उंगली पकड़ के किसने चलना सिखाया था इस माने सिखाया था इस पिताने सिखाया था ये तुम्हारे लिए घोडा बना था तुम उसकी पीट पर सवार हुए थे कितना खुश होता था वो बाप जब तुम पहली बार चलना सीकेते चलते थे गिर जाते थे चलते थे जैसे ही गिरने लगते थे पापा आकर पकड़ लिया करते थे एक बात तो बता दो युवाओं से मेरा निवेदन है जब तुम से चलते नहीं बनता था तो माबाप ने उंगली पकड़ी थे और आजुन से चलते नहीं बनता तो तुम उनका हाथ नहीं कड़ सकते हो तुम्हें उनका हाथ पकड़ने में शर्माती है तुम्हें गाड़ी में बिठाके मंदिल ले जाने में शर्माती है तुम्हे क्या करती थी तुम्हारे टिफिन में दो रोटी रखती थी वेटा पढ़ाई भी करना भूख लगे तो यह रोटी खा लेना स्कूल में रहने के बाद भी मां तुम्हारा ख्याल रखती थी जब स्कूल जाते थे तो मां एक पिता एक रुपया दो रुपया तुम्हारी जेम म जिसमा ने टिफिन में दो रोटियां रखी है बुढ़ा पे में आज इस मा की धाली में दो रोटी नहीं है और जिस बाप ने जेव में पैसे डाले थे आज वो बाप बिना पैसे के घर में जिन्दगी जी रहा है एक एक पैसे को तरसता है उसे शर्माती है अपनी अउलाद स से पैसा मांगने मैं एक बात तो बता दो युवाओं से मेरा निवेदन है कि बच्पन में तुमने Pitha के Jep से पैसे निकाले थे तो पिता तो गुस्टा नहीं हुए आप से पूछेना जाहता हूं यवाओं से मेरा प्रस्ण है आज आपको गुस्सा क्यों आता है आज पिता को इजाजत क्यों लेना पड़ती है एक बात आप से निवेदन करने जा रहा हूं मानिवर जब तुम छोटे थे न ये वोई बाप है तुमारे घर में चड़िया आती थी तुम बच्पन में चोटे में पूछते थे पापा ये क्या है पापा कहते थे बेटा चड़िया है फिर थोड़ी देर वाद चड़िया आती थी पापा ये क्या है बेटा ये चड़िया फिर चड़िया आई पापा यह क्या है तुमने दसवार पूछा बाप ने έकाई बताया वेटा चड़िया है पशाשा всю scanner यास बुड़ापी में एक बाप किसी बात को दौबार पूछ लेता है तो आप कहते तुम्हें एक बार का समझ मेंने आता है बार बार पूछते रहते हो कितनी बार समझाओं तुमको तुमने दस बार पूछा तो पापा ने गुस्सा नहीं किया तो आज पापा ने दो बार पूछ लिया तो तुमको गुस्सा है तुम कहते हो कि माबाप जिद करते हैं बुढ़ापे में परिसान करते हैं तुमने भ तुमने यही वाला चाहिए सोची आप विचार करिए बाप के पास कुछ नहीं था तुमने डिमांड की तुमने जित की तुम भी तो सड़क पर मचल गए थे बाजार में रोने लगे थे गुए तब बापा को गुशा नहीं आया और आज माबाप थोड़ी सी जित कर ले तुमको गुशा आता है इस काम के जिंदिगी है तुमने किए चाहर कर ये तुमने कितना परिशान किया है माबाप को उस परेशानी का तो एक प्रचस्त भी चुका सको तुम भाप खुशी से मेरे भाई मैं आप से निवेदन करता हूँ माबाप का सम्मान ना कर सको कोई बात में है ज्यादा उनका मान प्रतिष्ठा ना दे सको कोई बात में लेकिन मेरा आप से आज एक निवेदन है इज्जत ना दे सको कोई बात में मगर ऐसा तो करो कि मावाप इज़त से उस घर में रह सके ध्यान रखे इतना तो कर सकते हो ना कि सम्मान की जिंदगी जी सके हो क्या करते हैं मावाप के लिए सौमी विवे का नन बहुत बड़े संत हुए अमेरिका गए उन्होंने अपना भाशन दिया प्रवचन दिया मापर बहुत अच्छा बोलते थे वो कहते थे माँ से अच्छा कुछ नहीं होता माँ से बड़ा कोई धर्म नहीं होता है पिता से बड़ा कोई धर्म नहीं होता कोई करतब नहीं होता हमारा बिवे का नन से किसी जिग्यासु ने पूछ लिया कि अब मा की इतनी महमाग आते हैं मा में ऐसा क्या है धर्ति पर आई है तुमा तो मलेगी मिलेगी इसमें कुन सा एचान है कि हर माबाप पाल पोश के बड़ा करते हैं कोई बड़ा काम नहीं कर दिया उन्होंने धर्ति पर आओगे तो माबाप तो मि Ol Nigrad बिवेकानन ने कहा, यह प्रस्न कोई भारत का आदमी पूछता है, कि माम है ऐसा क्या है, स्वामी बिवेकानन ने उसे गुलाए कि हरा, वो एक साफा वानते थे, उन्होंने अपनी पगड़ी खोली, बुली इसे पकड़ो, उसने कहा स्वामी जी यह क्या है, बुली पकड़ो उसने पकड़ा, तो स्वामी बिवेकानन ने कहा कि जाओ, मेरी सवा ग्रे के बाहर, एक किलो का पत्थर पड़ा है, उसे उठा के लाँ, बुली स्वामी जी मुझे प्रस्न का उत्तर चाहिए, पत्थर अप्थर में से नहीं उठेगा, बुली देख, माबाप के संदेह में उठा हुआ प्रस्न, इसी पत्थर से कम नहीं हुआ करता है, पत्थर का जबाब स्वामी बिवेकानन नहीं देते, पत्थर का जबाब पत्थर ही दिया करता है, जाओ और पत्थर उठा के लाओ, वो पत्थर उठा के लाया, स्वामी जी ने का अपने पेट में बांद, बा नहीं देगा माबाप के खिलाब उठा प्रश्न पत्थर है उत्तर भी पत्थर ही देगा जाओ इसने बांधा पुरी परिक्रम बुली थोड़ी देर बांधा पर छोड़ दिया बुली मेरे से नहीं होगा यह बुली क्यों बुली स्वामी जी आप इतने बड़ी विद्वान है मनीशी है ग्यानी है मैं पेट में पत्थर बानके भूमूंगा तो लोग हसेंगे मेरा मजाग बनेंगे मुझे अच्छा नहीं लगेगा मुझे शरम आती है तो सामी बिवे का नन ने कहा उत्तर मिल गया बोले यह कोई उत्तर है क्या पुली यहीं उत्तर है जब तुझे एक किलो का पत्थर बानके घूमने में शरम आती है बोल तेरी मानों महीने तुझे पेट में उक से निकाल कर फैक देती तो आज मेरी सबह में प्रस्ट पूछने की औकात तरी नहीं होती इस ध्यान रखिये यह माबाप का उखार हुआ करता है यह माबाप की बडौलत है एक बात याद रखना मेरे भाई आज तुम्हारे पास जितनी भी दौलत है माबाप की बडौल मानो इस मा का गर्वपात की दुनिया में भी तुम्हें जन्म देने की टाकत रखी है उसने यदि जन्म से पहले मार देती तो आज यहां बैठ के प्रवच्छ नहीं सुन रहे होते तो लोग आज जो इज्जत तुमने कमाई है ना यह मस्तोचना की पड़लिक के इज्जत क कमाई है यह मस्तोचना की दौलत कमा के इज्जत कमाई है आज किसी संत की सभा में इज्जत से बैठे हो तो अपनी बदौलत नहीं अपने माँबाप की बदौलत बैठे हुए हो ध्यान रखी मेरा आप से निवेदन है यदि ये मा तुम्हें जन्म देके किसी कचड़े घर में फैंक देती ना जैसे आज बुढ़ापे में तुम उसे फैंक रहे हो यदि बचपन में इस माने फैंक दिया होता ना तो ना तुम्हारी जात का पता चलता ना तुम्हारी बाप का पता च बिते रहते की तुमसे साधी करने को तयार नहीं होता मेरे भाई माबाप ने जिंदगी भर अपना चरित्र बचाया है इस माने अपने सत festival को बचाया है उस पिताओने अपने चाल चलन को सुधारा है तब जाकर तुम हिस समाज में इज़त की जिन्दगी जी रहे हो मेरे भाई ख्यान रखे इज़त भी माबाप से मिली है ये नाम भी माबाप से मिला है और तुम्हें डॉक्टर बनाने से पहले तुम्हें डॉक्टर बनाने का सपना माबाप ने देखा था तुमने बाद में तुम्हें तो अकल भी नहीं थी, तुम्हें तो समझ भी नहीं थी, कि इंजीनियर क्या होता है, डॉक्टर क्या होता है, माबाब तुम्हें बनाते हैं, आज तुम जहां भी हो, संतों की बदोलत, भगवान की बदोलत हो या ना हो, माबाब की बदोलत, आज तुम जहां भी ह माबाप कहां थे इसमें गुड़ा दुखी हो भया बहुएं पसंद नहीं करती घर जाता गुड़ा तो ऐसा लगता ऐसा लगता जिसे किसी जेल में प्रवेश कर रहा हो पत्नी भी नहीं फोटू लगी है पत्नी की लेटा हुआ है पलंग पर कभी पत्नी को देखता है कभी अपने आपको देखता है रात कट्ती है करवट में पता नहीं चलता कितनी लंबी रात है यूं तो अमावस पंधरा दिन में एक बार आती है लिक्स बूरे की जिंदगी मे तो अमावस्षी अमावस्थी पुर्णिमा तो कभी आही नहीं पाई सुभए ताने भरे शब्दों से नास्ता मिलता उलाहिना दे करके दो रोटी मिलती करते क्या हो तुम यहां बैखे बैखे कुछ नहीं गुला पुरा ठीक जाएं भी तो जाएं कहां बड़ा दुखी था अधी मर भी नहीं शकता मौत भी नहीं आती कि जी की बी नहीं सकता जीने ज смотреть us कुछ बचा भी नहीं है, बहुत दुखी रही था, थोड़ा वो अटेहल आता, यार दोस्तों में बैठता, शरीर में ताकत नहीं कुछ कमाए, कुछ महनत करे, फिर घर लोट आता और घर लोटता, तो एसा लगता, एसा लगता, किस दरिंदगी की जिंदगी में में बापस ल आता, आता, नहाता, धोता, टीवी के सामने बैठ जा, बुढ़े बाप से कोई कुछ नहीं पूछता, मैं युवाओं से निवेधन करूंगा, बुढ़े माबाप को बुढ़ा पे मैं कुछ नहीं चाहिए, कुछ नहीं चाहिए, कोई बुढ़े माबाप नहीं कहेंगे, अ अपनी कहती ही मेरे लिए हार लेकर आना बच्चे से पूछता बेटा तेरे लिए क्या लेकर आओं वो कहता है मोबाइल लेकर आना बेहन से पूछता है तेरे लिए क्या लेकर आओं वो कहती ही अच्छे से सूट लेकर आना लेकिन जब मां से पुछता है मां मैं विदेश जा कोई दूसरा ने एक मां है जो केवल तुम्हें चाहती है तुम्हें बस वाकी शारे रिष्टे तो तुम से कुछ चाहते हैं कि तुम्हें चाहने वाला को हुआ कि मानिवर क्या चाहिए एक बुढे माबाप को पतनी डिमांड कर सकती है सारी की आभूशन की उन्हें अच्छा पहनना नहीं चाहिए उन्हें अच्छा कपड़ा नहीं चाहिए उनने तो सब जीवन जी लिया है ज्यान रखना लड़कों से मेरा निवेदन है बुढे माबाप को केवल प्रेम के दो शब्द चाहिए, रूखी रोटी दे देना, आफिस से दुकान से जब भी लोटो, दो मिनिट अपने माबाप के पास जरूर बैठना, उनका हाल चाल पूछ लेना, समस्या का समाधान कर पाओ या ना कर पाओ, दो शब्द प्यार के बोलना कि पापाजी, कोई त तो नहीं है ना, आपकी तवियत ठीक है ना, बस इतना बोल दो, ध्यान रखिये, कुछ नहीं चाहिए माबाप को, एक मा को इतने ही तो सुनना है, कि मा से इतना बोल दे बेटा कि मम्मी तु ठीक है ना, मैं आज आप से पूछता हूँ, एक सच्चा बेटा होगा तो आज जाके घर में माबाप से पूछेगा कि माबाप, माता पिता जब तुमने मुझे जनम दिया था, क्या सोच के जनम दिया था, एक बार पूछना प्रशन अपनी माबाप से, क्या सोच के तुमने जनम दिया था मुझे, आप बताओ पिता जी, जैसा आपने सोचा था, मैं उस जीवन जी रहा हूं या नहीं जी रहा हूं माभाप तेजी मादो टो समझिना कि तुम अभी वैसा जीवन नहीं जी रहे हो और मैं पुलकसादर आपको चीहता हूं कि माभाप तेजी चुब हो जाएं तो कशम खा लें न शींट से मैं माभाप지